दोस्तों नमस्कार, मैं वेद प्रकाश पांडे। आप सभी जानते हैं कि गोपाल आश्रम अखाड़ा जहां पर पहलवान जो है पहलवानी करते हैं, लेकिन आज के समय में आप सभी को पता है कि यमुना का जल स्तर बढ़ चुका है, जिसकी वजह से गोपाल आश्रम अखाड़ा तो पूरा जलमग्न हो गया है। ये वीडियो भी आपकी स्क्रीन पर चल रही है, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अखाड़े में जहाँ जहाँ पर कुश्ती की तैयारी होती थी, आज बाढ़ ने, यमुना के जल ने अपना स्थान ग्रहण कर लिया है।
लेकिन फिर भी गुरु शिवालय चतुर्वेदी जी पहलवानों को पहलवानी के प्रति जागरूक रखने के लिए, और चूँकि ये सावन का महीना है और इसमें पहलवानों के लिए हर जगह जगह पर दंगल के आयोजन होते हैं, निरंतर ये तैयारी चल रही है जो कि मथुरा के कंस किले पर। इसके अलावा जनपद मथुरा के हमारे अखाड़े के हनुमान पहलवान जी भी आप देख सकते हैं, ये भी अपनी तैयारियां जोर शोर पे कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ब्रज में सावन के इस माह से कुश्ती का प्रारंभ शुरू हो जाता है। और अखाड़े पर किस तरीके से पानी भरा और कैसे कुछ ही दिनों में अखाड़ा हमारा जलमग्न हो गया, तो आप देखिए किस तरीके से ये शुरुआत में धीरे धीरे पानी आया। सबको ये लगा कि शायद थोड़ा जल आएगा और यमुना महारानी जो है एक बार वापस लौट जाएंगी, लेकिन समय गुजरता गया और अगले ही दिन जब हमारी रात को आंखें हम सोए और सुबह जब आंखें खुली तो आप देख सकते हैं अगले दिन ही ये पूरा जलमग्न हो गया। सभी पहलवान यही सोच रहे थे कि ये क्या हो गया और पता नहीं कितने दिन तक। आप देख सकते हैं कि हमारा अखाड़ा जो कि मिट्टी का अखाड़ा तो बिल्कुल डूबने की स्थिति में आ गया, और जितने भी हमारे पहलवान भाई लोग थे जो जगह जगह अन्य ज़िले और राज्यों से आए हुए थे, सबने अपना अपना सामान बांध लिया और गुरुजी के आदेशानुसार सब अपने अपने शहरों के लिए पलायन करने लग गए हनुमान जी का आशीर्वाद लेकर। और सभी ने मत्था टेका श्री रामचंद्र जी, हनुमान जी की चलिए फिर से। लेकिन आप देख सकते हैं कि कुछ ही समय में अगले दिन ये पूरा अखाड़ा हमारा बिल्कुल ही जलमग्न हो गया। देखिए, और हमारे जो अखाड़े के जितने भी लोग हैं वो सब इसमें एंजॉय कर रहे थे। सभी ने अपना इसका एक दिन देखिए 16 तारीख के आप देख सकते हैं, सभी ने जब यमुना महारानी जी अखाड़े पर आ गए तो सब इसमें जलमग्न हो गए, बोले चलिए स्नान कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं कि अखाड़ा तो पूरा, मिट्टी का अखाड़ा तो पूरा डूब गया। उसके साथ साथ ये हमारा मैट का हॉल, जो इंडोर हॉल है हमारा मैट का, उसमें भी पूरा पानी भर गया है। हालांकि सारे मैट हमने एक तरफ साइड करके अलग कर दिए जिससे कि इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। लेकिन आप देख सकते हैं चारों तरफ आप जल का स्तर देखिए। ये हमारा प्रेयर हॉल है जहाँ पर हमारी कुश्ती होती है। आप देख सकते हैं ये पूरा जलमग्न हो गया है, चारों तरफ पानी ही पानी हो गया और यहीं पर हमारी प्रेयर होती है। लेकिन अब इस समय क्या स्थिति आप देख सकते हैं और कितना समय लगेगा अभी कुछ कह भी नहीं सकते। हालांकि हमारे पास कई पहलवानों के कॉल भी आ रहे हैं कि अखाड़े पर हमें वापस कब आना है, कब से अभ्यास शुरू होगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दूं कि जल का जो स्तर है धीरे धीरे घटने लग गया है।
और कुछ ही दिनों में स्थिति सामान्य हो जाएगी, लेकिन फिर भी इस बात को ध्यान में रखना है कि अभी कहीं ना कहीं हमें किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं हो जाए, क्योंकि जब जल भर जाता है और बाढ़ का पानी जब धीरे धीरे घटता है तो ये तमाम तरीके की बीमारियां लेकर आते हैं, जैसे मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, स्किन से रिलेटेड सर्दी जुकाम, खांसी। तो ऐसा ना हो कि हमारे पहलवानों को इस तरीके की किसी समस्या का सामना करना पड़े। तो इसलिए जो है अभी आप अपने अपने घर पर ही सुरक्षित रहें। आप देखिए चारों तरफ ये पानी ही पानी, और ये हमारे अखाड़े की छत है और यहाँ के स्तर तक ये पहुँच चुका है। एक तरफ ये चतुर्वेदी बगीची और एक तरफ ये हमारा अखाड़ा, तो चारों तरफ पानी ही पानी हो गया है। और ये स्थिति इसी प्रकार से अभी बनी हुई है, धीरे धीरे स्थिति सामान्य हो जाएगी। आपको संपर्क करके हम आपको सूचित भी कर देंगे कि आपको कब से आना। आप देखिए धीरे धीरे जल स्तर घटने लग गया है। और ये अपना हॉल, इसके अलावा यहाँ पर तत्काल ही जो है हनुमान पहलवान जी अपने टीम के साथ, जब ये शुरू में पानी बढ़ रहा था उस वक्त हनुमान पहलवान जी ने इसका जायज़ा लिया, देखा कि इसको किस तरीके से सुरक्षित रखना है, लेकिन हालांकि ये चीज़ हो नहीं पाई।
हालांकि हमने पहलवानों की तैयारी के लिए कंस टीले को सिलेक्ट कर लिया है और पहलवान जो है कंटिन्यू वहाँ कंस टीले पर तैयारी कर रहे हैं। लेकिन आप देख सकते हैं मैं खुद भी यहाँ पर एक टेंट में खड़ा हूँ, क्योंकि मैं बाहर जो है बारिश का मौसम है तो मैं यहाँ इस तंबू में खड़ा हूँ। आप देख सकते हैं स्थिति जो है मथुरा में बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है, लेकिन यहाँ पर हमारे पहलवानों ने अपना जो है काम छोड़ा नहीं है, वो निरंतर जो है ट्रेनिंग कर रहे हैं। बेशक अखाड़े में पानी भर गया है, लेकिन वो कंस टीले पर निरंतर अपनी तैयारी कर रहे हैं। और मैं खुद भी आज इसीलिए आया, मैंने कहा चलो आज देखते हैं क्या है, कैसी स्थिति है। तो जब देखा कि यहाँ पर चारों तरफ जल ही जल है तो बड़ा ही आश्चर्य हुआ कि यमुना ने 1978, 2005 और 2023, 2005 के बाद ये दूसरी बार हुआ है जब यहाँ पर ये पानी आया है 2005 के बाद। इससे पहले 1978 में भी बाढ़ आई थी, उससे पहले भी कई बार आ चुकी है स्थिति। तो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ की है लोगों ने, जिसका कि हमें ये दुष्परिणाम यहाँ देखने को मिल रहा है। और आप सभी से अनुरोध है कि इन पानी से थोड़ा सा बच के रहिएगा, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं दिल्ली, फरीदाबाद और जो हमारे जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया के क्षेत्र हैं वहाँ से केमिकल से रिलेटेड जो है पानी आ रहा है। लोगों को आंखों में खुजली हो रही है, पैरों में दाने निकल रहे हैं, शरीर में घाव हो रहा है, तो इनसे बच के रहिएगा। मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू, ये तो बीमारी फैली रही है। बस आपसे यही है कि जिस तरीके से यहाँ पर अखाड़ा बंद हो गया है, लेकिन फिर भी पहलवान अपनी तैयारी कर रहे हैं स्वस्थ रहने के लिए, तो आप भी जो है इस मौसम को दरकिनार करके अपने स्वस्थ तरीके से रहिए, अच्छे से रहिए, हेल्दी रहिए।